देश में चुनावों का सिलसिला लगातार जारी है, लेकिन हरियाणा के यमुनानगर जिले में बहुजन समाज पार्टी ने बीजेपी के गणित को बिगाड़ दिया है। यमुनानगर में जिला परिषद 18 वार्डों में हुए चुनाव में बीजेपी सिर्फ छह ही सीटें जीत पाई है। वहीं बीएसपी के चार उम्मीदवारों ने यहां जीत हासिल कर ली है। आईएनएलडी और आम आदमी पार्टी के खाते में एक एक सीट गई है। इसके अलावा छह वार्डों पर निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव जीते हैं। कांग्रेस का दावा है कि जिला परिषद में कांग्रेस की भारी जीत हुई है। आपको बता दें कि यमुनानगर जिला परिषद के 18 वार्डों के नतीजे आते ही कांग्रेस पार्टी और बीएसपी में जश्न का माहौल छा गया है। यमुनानगर के वार्ड नंबर सात से पहली बार चुनी गई जिला परिषद के पूर्व प्रधान कांग्रेसी नेता श्याम सुंदर बत्रा की पुत्रवधु भानु बत्रा ने अपनी जीत के लिए सभी का धन्यवाद किया है कि बीएसपी से सुशीला देवी, अग्नि विजय सिंह, धर्मपाल सिंह और सुमन देवी ने भी भारी मतों के साथ जीत हासिल की है। बताया जा रहा है कि जिस प्रकार से बीएसपी अपनी धमाकेदार वापसी कर रही है, उसको देखकर तो ये आसार लगाए जा सकते हैं कि साल 2024 में आने वाले चुनाव बीएसपी आसानी से जीत सकती है और भारी बहुमत के साथ वापस भी आ सकती है। बहुजन समाज पार्टी अकेली ऐसी पार्टी है जो 2024 के चुनाव के लिए अभी से नई नई रणनीतियां बना रही है। सूत्रों के अनुसार बीएसपी 2024 के चुनाव के लिए कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती और इसकी शुरुआत बीएसपी ने हरियाणा पंचायत के चुनाव को जीतकर कर दी है। अभी के लिए फिलहाल इस खबर में इतना ही।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।